समीर वानखेड़े पर होम मिनिस्टर Amit Shah का बड़ा फैसला आया है और इस फैसले से जनता बेहद खुश है। जो लोग समीर वानखेड़े को सपोर्ट कर रहे हैं उन्होंने Amit Shah के इस फैसले की तारीफ की है। समीर वानखेड़े और उनकी फैमिली की तरफ से एक बात कही गई थी कि कैसे पिछले 3 दिनों से 3 लोग जो है उनके घर के पास आकर चक्कर लगा रहे हैं। काफी संदिग्ध दिखते हैं ये लोग, सीसीटीवी फुटेजेस में सब कुछ कैद है और अब उन्हें उनकी फैमिली को डर है कि कोई उनकी जासूसी या कोई उनका पीछा तो नहीं कर रहा है, उनकी जान को खतरा है। फैमिली में 2 छोटे बच्चे हैं, वाइफ है जो घर पर रहती है। ऐसे में फैमिली प्रोटेक्शन के लिए उन्होंने सिक्योरिटी मांगी थी और ये सिक्योरिटी अब Amit Shah ने समीर वानखेड़े को प्रदान कर दी है। उन्हें जेड सिक्योरिटी मिली है। हम सब जानते हैं जेड लेवल की सिक्योरिटी जो है वो ऊंचे दर्जे के लोगों को मिलती है। ऐसे में समीर वानखेड़े को ये सिक्योरिटी दे दी गई है। समीर वानखेड़े या उनके फैमिली मेंबर्स अब जब कहीं जहां भी जाएंगे तो उनके साथ जवान या एक गाड़ी साथ में जरूर रहेगी। समीर वानखेड़े को लेकर नई अपडेट ये आई है कि जहां एक तरफ समीर वानखेड़े ने अपने जाति रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स जो है वो शेड्यूल कास्ट कमीशन के चेयरपर्सन को सौंप दिए हैं और उन्होंने कहा है कि जो चेयरपर्सन है वो खुद पर्सनली इन सभी डॉक्यूमेंट्स की जांच करेंगे, जो कुछ भी होगा वो बात सामने आएगी। लेकिन अगर किसी ने झूठा इल्जाम लगाया है और मेरे ऊपर झूठी बातें कही है तो उनके खिलाफ भी एक्शन लिया जाएगा। आपको बता दें कि aryan khan को रेड में पकड़ने के बाद एक शख्स है प्रभाकर सेल, इसने समीर वानखेड़े पर सवाल उठाए कि समीर वानखेड़े ने रिश्वत के लिए ये जो पूरी रेड है ये की। इसके अलावा नवाब मलिक ने समीर वानखेड़े पर इल्जाम लगाया कि नकली शेड्यूल कास्ट जाति का सर्टिफिकेट बनाकर वो आईआरएस बने हैं। इन्हीं दो चीजों के लिए समीर वानखेड़े पर इस वक्त इंक्वायरी चल रही है और ये इंक्वायरी जितनी अभी तक आगे बढ़ी है वो समीर वानखेड़े के फेवर में ही आगे बढ़ी है।